Hello friends, this is Arpit Dubey, welcome to our channel. So friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि ये जो काउंसलिंग का प्रोसेस होता है वो किस प्रकार से होता है और कैसे आप जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अलावा पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स को जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए और क्यों करना चाहिए, इस बारे में भी मैंने पिछली वीडियो में बात की थी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने हाईलाइट कर रखा है जो 10 तारीख से लेके 14 तारीख तक आप जो है काउंसलिंग में जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए आप जो है आपकी जो आईडी होगी और उसका पासवर्ड होगा, ठीक है, आप उसके थ्रू जो है लॉगिन करेंगे। और अगर आप नहीं कर सकते तो साइबर कैफ़े के थ्रू जो है आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो साइबर कैफ़े पे आप जाएंगे तो आप वो आपसे जो है आपकी जो आपने जो फॉर्म भरा था उसकी आईडी मांगेगा और पासवर्ड मांगेगा, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, आईडी और पासवर्ड दे देंगे और उसके थ्रू जो है अगर आप खुद भी लॉगिन करना चाहते हैं खुद भी लॉगिन कर लें। उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा कि उसमें जो है डाइट के ऑप्शन आएंगे, ठीक है, सीट्स के, जिसमें आपकी जो भी सीटें बची होंगी गवर्नमेंट डाइट की या प्राइवेट डाइट की, इसके अलावा प्रेफरेंस आएगा, ठीक है। तो आ, ये ये जो प्रोसेस होता है ये थोड़ा काफ़ी मुश्किल होता है, ठीक है। तो आप खुद ना करें, जाके डायरेक्ट जो है साइबर कैफ़े से आप जो है करवा सकते हैं। इसकी जो फ़ीस होती है वो वन थाउजेंड है। अब कुछ स्टूडेंट्स का क्वेश्चन था कि मेरी रैंक जो है छः हज़ार है, सात हज़ार है, क्या मेरा नाम काउंसलिंग प्रोसेस में और पार्टिसिपेट करने के बाद आएगा कि नहीं आएगा। तो आता भी है और नहीं भी आता, कुछ कंफर्मली एकदम नहीं कहा जा सकता। लेकिन ये है कि कम से कम काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के बाद जो है फोर मेरिट लिस्ट ज़रूर निकलती है, ठीक है, जिसमें दो लगभग दो मेरिट लिस्ट जो होती है, पहली दूसरी, उसमें गवर्नमेंट डाइट गवर्नमेंट डाइट में जो सीटें खाली होती हैं उन स्टूडेंट्स के नाम आते हैं, ठीक है। तो आप जो है अगर आपकी रैंक आप डाइट करना चाहते हैं, आपकी रैंक भी ज़्यादा है, तो आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर लीजिए, क्योंकि अगर काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो आपका नाम जो है नेक्स्ट राउंड यानी जो आपकी काउंसलिंग के राउंड आने वाले हैं, first merit list, second merit list, उसमें नाम आपका नहीं होगा। और इसके अलावा आप इस बात का ध्यान रखें कि प्रीवियसली अगर आपका नाम आया है और आपने जो है डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवा रखा है, तभी आप जो है नेक्स्ट इसमें जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें। अगर आपका नाम पहले आ गया है और आपने जो है डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई नहीं करवाया कॉलेज जाके, तो आपकी सीट जो है कैंसिल हो चुकी है, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। और काउंसलिंग में क्या होता है, आपको जो है फिर से दोबारा से जो जिन भी डाइट्स में आपकी जो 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 सीटें बची हैं, जैसे किसी डाइट में बीस सीटें बची हैं गवर्नमेंट डाइट की, ठीक है, किसी में पच्चीस बची हैं, किसी में दस बची है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है आप जो है डाइट में प्रेफरेंस भर दें, ठीक है। प्रेफरेंस भी चॉइस करने का ऑप्शन आता है डाइट के, ठीक है, गवर्नमेंट प्राइवेट दोनों के आते हैं, तो प्रेफरेंस आप सभी को फिल कर दें, ठीक है। उसके बाद जो है प्रेफरेंस को लॉक बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप प्रेफरेंस को लॉक कर देंगे तो एक ही राउंड में जो है आपका नाम आना होगा तो आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, ठीक है, प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो आप प्रेफरेंस को जो है अनलॉक छोड़ दें और उसके बाद सेव कर दें। और फीस पेमेंट जब आप कर देंगे तो आपका जो है फॉर्म सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप लॉग आउट हो सकते हैं। और ये प्रोसेस मैं ये कहूँगा कि आप जो है साइबर कैफ़े के थ्रू करवाएँ, जहाँ से आपने फॉर्म फिल करवाया था। आप खुद करने की कोशिश ना करें, हो सकता है आपसे गलत हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपकी जो है प्रॉब्लम क्रिएट होगी, कोई फ़ायदा है नहीं। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो स्टूडेंट डाइट एक्चुअल में करना चाहते हैं वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर लें, उनका गवर्नमेंट ना तो प्राइवेट में पक्का आ जाएगा नाम, ठीक है। और नहीं भी आना होगा तो फिर आप बाद में जाके मैनेजमेंट कोटे से एडमिशन लेंगे किसी कॉलेज में, तो मैनेजमेंट कोटे की फ़ीस ढाई लाख तीन लाख इस तरह से पड़ती है। सभी आ, सभी प्राइवेट कॉलेज की अलग अलग फ़ीस होती है मैनेजमेंट कोटे की। तो उससे बेहतर है आप वन थाउजेंड पे करके जो है आप कंफर्म कर लें, हो सकता है आपका नाम प्राइवेट डाइट में आ जाए और आपकी जो लगभग प्राइवेट डाइट में एटीन थाउजेंड टू ईयर की फ़ीस लगती है, उसमें ही जो है आपका एडमिशन हो जाए तो सही है ना। तो इसमें कुछ नहीं करना होता, बस आप मैंने जो बताया आईडी को लॉगिन करना, उसके बाद जो है उसमें आ, सीट के प्रेफरेंस के और उसके अलावा जो है डाइट चॉइस करने के ऑप्शन आएंगे। फ़ीस पेमेंट करना ज़रूरी है वन थाउजेंड, अगर फ़ीस पेमेंट नहीं करेंगे तो आप जो है डाइट को चॉइस नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इस बात का ख़ास तौर पर ध्यान रखें। और ये डेट जो है सबमिशन की होगी जो काउंसलिंग की, वो दस तारीख से लेके चौदह तारीख के बीच में होगी। उसके बाद जो है यहाँ पर बताया गया है, देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड, इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है कि अगर सीटें बचती हैं तो जो है नेक्स्ट राउंड जो है ओपन होगा। तो ऐसा नहीं है कि सीटें जो है ख़त्म हो जाती है। जैसा आप सोच रहे हैं कि मेरा नाम नहीं आएगा, वैसे ही बाकी स्टूडेंट भी सोचते हैं कि नाम नहीं आएगा, इसी वजह से वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट भी नहीं करते। तो काफ़ी सीटें बची रहती हैं और प्राइवेट डाइट की तो पक्की बची रहती हैं। और इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स का जो है किसी कारणवश जो है एडमिशन कैंसिल हो जाए, कैंसिल हो गया है और वो डाइट भी करना चाहते हैं, तो वो जो है मैनेजमेंट कोटे के थ्रू जो है एडमिशन ले सकते हैं। और सभी कॉलेज में मैनेजमेंट कोटे की अलग अलग सीट होती हैं, जैसे आ, कुछ प्राइवेट डाइट में दस सीट होंगी, कुछ प्राइवेट डाइट में बीस सीट होंगी मैनेजमेंट कोटे की। और उसकी फ़ीस भी जो है अलग अलग होती है। और मैनेजमेंट कोटे पर मैंने टू थाउज़ेंड ट्वेंटी में भी वीडियो बनाया था कि मैनेजमेंट कोटे के थ्रू जो है एडमिशन कैसे लें, और एक बार मैं दोबारा बता दूंगा, ठीक है, कि किस तरीके से आप मैनेजमेंट कोटे के थ्रू जो है एडमिशन ले सकते हैं किसी भी प्राइवेट डाइट में जिसमें सीटें अवेलेबल हैं, ठीक है। तो ये कुछ जानकारी थी जो आपको देनी थी, और काफ़ी कैंडिडेट जो है परेशान थे इस बात को लगी कि काउंसलिंग क्या है, किस प्रकार से हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मैं आपको करके तो नहीं बता सकता क्योंकि मेरे पास किसी स्टूडेंट का या फिर किसी कैंडिडेट की आईडी पासवर्ड नहीं है, और किसी का आईडी पासवर्ड लेना भी ठीक नहीं है। बाई चांस कुछ प्रॉब्लम हो तो ब्लेम ब्लेम करना इधर उधर हो जाता है, इसी वजह से मैं आपको जो है वर्बली आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं काउंसलिंग आपको जो है मैनेजमेंट कोटे वगैरह के बारे में बता दूंगा।